अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी खैरियत से होंगे। तो एक बार फिर से मैं आप सभी के बीच हाजिर हुआ हूं कुवैत की कुछ ताज़ा और तरीन अपडेट लेके। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बता दें, जो पहली अपडेट कुवैत से निकल के आ रही है वो उन सभी लोगों के हवाले से है जो लोग डोमेस्टिक वर्कर्स के लोग हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग खादिम वीज़ा वाले लोग हैं, अगर आप लोग कुवैत से छुट्टी गए हुए हैं और अगर आप लोग अपने मुल्क में फंसे हुए हैं या फिर अभी नहीं आना चाहते या फिर आना चाहते हैं, आप किसी कारण नहीं आ पा रहे हैं, तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप लोग बीस नंबर वीज़ा वाले हो, अगर आप लोगों का इकामा वैलिड है तो आप लोग बिल्कुल एंटर कर सकते हो। आप सभी लोगों की एंट्री स्टार्ट कर दी गई है कब से। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कई सारे भाई ऐसे हैं जिनका इकामा ख़त्म हो चुका है, उन लोगों को चाहिए कि अपना इकामा जल्द से जल्द रिन्यूअल करवा लें। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उन सभी लोगों का इकामा रिन्यूअल किया जा रहा है, वो भी ऑनलाइन। अगर आप लोग अपने मुल्क में हैं, चाहे आप लोग इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, आप इन तमाम कंट्रीज अगर हैं तो आप लोग अपना इकामा ऑनलाइन रिन्यूअल करा के आप लोग कुवैत में बिल्कुल एंटर कर सकते हो। आप लोगों के लिए कोई भी रोक टोक नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप लोग खादिम वीज़ा वाले लोग हैं तो आप लोग बिल्कुल कुवैत में एंटर कर सकते हो। और अगर आप लोग कुवैत से छुट्टी जाना चाहते हो तब भी आप लोग बिल्कुल जा सकते हो, आप लोगों को किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जैसा कि जो रूल्स है kuwait international airport पर पहले कोविड नाइन्टीन के पीरियड में लगाया गया था, उसको हटा दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि मैंने अपने कई वीडियो में लगातार आप सभी दोस्तों को जानकारी देते आ रहा हूँ, जैसा कि अगर आप लोग अभी अपने मुल्क से कुवैत का सफ़र कर रहे हैं तो आप लोगों को क्वारंटाइन या फिर पीसीआर टेस्ट, इन तमाम चीज़ों से आप लोगों को फ्री रखा जाएगा। आप लोगों को इन तमाम चीज़ों से बिल्कुल मुफ्त किया गया है। आप लोगों को डायरेक्ट टिकट करा के आप लोग डायरेक्ट कुवैत में एंटर कर सकते हो और अपने कामकाज में लग सकते हो। आप लोगों को किसी तरह की कोई भी ना तो क्वारंटाइन में रहना है, ना ही आप लोगों को पीसीआर टेस्ट करवाना है। बस शर्त यह है कि आप लोगों को वैक्सीन के दोनों ही डोज लगे होने चाहिए। अगर आप लोगों को वैक्सीन के एक भी डोज नहीं लगे हैं तब भी आप लोग एंटर कर सकते हो। बस आप लोगों को एक पीसीआर टेस्ट नेगेटिव रिपोर्ट साथ में लेके आना होगा। उसके बाद आप लोग जब वहाँ पे एंटर करोगे तो वहाँ पे भी आप लोगों का पीसीआर टेस्ट किया जाएगा, उसके बाद आप लोगों को जाने दिया जाएगा। तो दोस्तों ये मान के चलिए कि अगर आप लोग कुवैत का सफ़र करना चाहते हो, आप किसी भी कंट्री से हो तो आप लोग बिल्कुल कर सकते हो, आप लोगों को कोई भी रोक टोक नहीं है। तो दोस्तों ये जो कई सारे भाइयों का लगातार सवाल आ रहा था कि भाई खादिम वीज़ा स्टार्ट है या हम लोग एंटर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तो दोस्तों अगर आप लोग न्यू वीज़े पर एंटर करना चाहते हो तो आप लोग न्यू वीज़े पर एंटर कर सकते हो। और अगर आप लोग आप लोगों के पास वीज़ा है, इकामा ख़त्म हो चुका है तो आप लोग तब भी एंटर कर सकते हो रिन्यूअल करवा करके। तो दोस्तों ये जो कुवैत से बड़ी और इम्पोर्टेंट अपडेट निकल के आ रही थी, जिसे मैंने आप सभी दोस्तों के साथ शेयर की। आप लोग ऐसे ही कुवैत की ताज़ा इन अपडेट्स वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं और किसी नई अपडेट में, अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।